फ्रेंड्स, आपके यहाँ भी इस तरह से रसगुल्ले के डब्बे आते रहते होंगे। अक्सर मिठाई आ जाती है और उनके डब्बे बच जाते हैं। तो मैं आज इसी का डीआईवाई बनाने जा रही हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से, और मिनटों में ये डीआईवाई बनकर तैयार हो जाता है। लगभग सात आठ इंच का ये बॉक्स होता है जिसके आप छोटे-छोटे प्लांट लगा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जिन्हें हम शिफ्ट करते हैं, उनके लिए गमले नहीं बचते हैं, तो आप इनका इस्तेमाल करके अपने गमले बना सकते हैं। ऊपर से इनमें जब कलर कर देते हैं तो ये खूबसूरत भी बहुत ज़्यादा लगने लगते हैं, वरना नहीं तो हम लोग कबाड़ी वाले को दे देते हैं, उतना पैसा भी नहीं मिलता है। अगर आप गार्डनर्स हैं तो इन बॉक्स का इस्तेमाल अपने घर में कर सकते हैं। इसे तैयार करना भी बहुत आसान है, सिर्फ इनेमल कलर लेना है और आप डार्क कलर, लाइट कलर सभी तरह के गमले तैयार कर सकते हैं। जैसा कि मैं पॉट तो येलो कलर का कर रही हूँ और फ्रेंड्स लास्ट तक बने रहिएगा, मैं ये भी बताऊंगी कि इनमें कौन-कौन से आप प्लांट लगा सकते हैं।
एक
और फ्रेंड्स एक बात का ध्यान रखें कि जब भी कलर करें तो थोड़ा बड़े साइज़ का ब्रश लें, उससे कलर बहुत जल्दी हो जाता है। और ब्रश को कलर करने के बाद जब ये आपके बॉक्स कलर हो जाएं तो ब्रश को आपको धुल लेना है, उसके बाद पानी में ही डिप करके रखना है। इससे आपका ब्रश कभी ऐंठेगा नहीं, ख़राब नहीं होगा। और फ्रेंड्स आप इनेमल कलर किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, ये बहुत दिनों तक बना रहता है, मतलब सालों साल चलता है। मैंने यहाँ एशियन पेंट का लिया है, आप चाहें तो किसी भी तरह का ले सकते हैं। ये डिब्बी मुझे शायद तीस रुपए की पड़ी है और इससे मेरे बहुत सारे गमले कलर हो जाते हैं, तो मैं इसी छोटी-छोटी डिब्बी का इस्तेमाल करती हूँ। और एक बात का ध्यान और रखिएगा कि कलर करने के बाद आपको धूप में अच्छे से सुखा लेना है। जब अच्छे से सुखाएंगे तो इसमें जब ऊपर से ड्राइंग करेंगे तो वो बहुत अच्छे से होती है और निखर कर आती है। इसके अलावा जब आप किसी भी प्लास्टिक गमले पर इनेमल कलर का यूज़ करते हैं तो गमला पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाता है। तो फ्रेंड्स मेरा एक पॉट कलर हो गया है। एक पॉट मैंने येलो कलर लिया है। येलो कलर ब्राइट कलर होता है जो आपके गार्डन में दूर से ही दिखाई देता है। इसके अलावा एक मैंने वाइट कलर किया है और एक मैंने रेड में वाइट मिक्स करके कलर किया है। ये मुझे बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो ये मैंने अब धूप में सुखा लिए हैं। धूप में सुखाने के बाद थोड़े से कलर और ज़्यादा निखर के आते हैं। अब इसमें मैं अपनी मनपसंद डिज़ाइन बनाने जा रही हूँ। डिज़ाइन आप किसी तरह का भी बना सकते हैं, छोटे-छोटे डॉट बना सकते हैं। मैं यहाँ पर ट्रायंगल शेप दे रही हूँ क्योंकि पोल्का डॉट वाले तो मैंने बहुत सारे बना रखे हैं। अब मैं थोड़ा सा अलग डिज़ाइन देने जा रही हूँ। अभी गर्मी बहुत पड़ रही है तो ऐसे में पौधों की ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है, सिर्फ फर्टिलाइज़र देना है लिक्विड वाला और उसके अलावा पानी डालकर आना है। इसके अलावा फ्रेंड्स हफ्ते में एक बार गुड़ाई करनी है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस समय क्राफ्ट का ही काम निपटा लिया जाए, अपने गार्डन को खूब ज़्यादा खूबसूरत बनाया जाए, क्योंकि अब बीज लगाने का सीज़न आ रहा है। बीज लगाएंगे तो उनसे और ज़्यादा पौधे तैयार होंगे, तब हमारे पास गमले नहीं होंगे। तो इसके लिए मैं अभी से गमले तैयार कर ले रही हूँ।
ताकि मैं उस समय पौधे शिफ्ट करने में, उनके फर्टिलाइज़र वगैरह बनाने में, पेस्टिसाइड वगैरह बनाने में ही ध्यान दे पाऊँ। तो अभी गमले तैयार कर लूँगी तो मुझे ये सारे काम नहीं करने पड़ेंगे। आप भी मेरे साथ गमले वगैरह तैयार करके रख लीजिए, क्योंकि बहुत अच्छा मौसम आने वाला है, बहुत सारे पौधे तैयार हो जाएँगे जिन्हें शिफ्ट करने के लिए आपके पास गमला नहीं बचेगा। तो ऐसे छोटे छोटे पॉट आप घर में तैयार कर सकते हैं। और क्या आपने कभी इस तरह का डीआईवाई बनाया है? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पिक भी भेज सकते हैं कि आपने किस तरह का बनाया है। अगर मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैं भी उस तरह का बनाऊँगी।
इसके
इसके बाद मैं ऊपर के साइड भी इसको कलर कर ले रही हूँ, थोड़ा सा अलग हो जाएगा और डिफरेंट भी लगेगा।
ये
देखिए फ्रेंड्स, कुछ अलग सा गमला लग रहा है। ये छः से सात इंच का गमला मेरा तैयार हो गया है। इसमें मैं अलग अलग तरह की कटिंग भी लगा सकती हूँ जिन्हें प्रॉपर मुझे तैयार करना है। इसके अलावा ये मैंने वाइट कलर भी किया था जो मैंने अभी बताया था। इसमें मैं छोटे छोटे से प्लस के निशान बना रही हूँ जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। वैसे मुझे रेड कलर का बनाना था बट रेड कलर मेरे पास है नहीं, ख़त्म हो गया, तो मैंने ब्लू कलर का ही इस्तेमाल कर लिया। ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था।
ये
देखिए ये भी जो है पूरी तरह के बन के तैयार हो गया है, लेकिन मैं इसका बॉर्डर ज़रूर बनाऊँगी तो इससे बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। दूर से ही डिफरेंट गमला लगता है, ऐसा लगता है मार्केट से ख़रीद कर लाए हैं। ये देखिए दो बनकर मेरे तैयार हो गए हैं और मैंने इन्हें धूप में सूखने के लिए रख दिया है। इसके अलावा मैं तीसरा पॉट भी तैयार कर रही हूँ। ये मैंने लाइट कलर लिया है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगा। इसमें मैं थोड़ा सा फ्रूट का स्टाइल बना दूँगी, जैसे फ्रूट की ड्राइंग होती है, बस उसी तरह का मैं इसमें ड्राइंग बनाने जा रही हूँ, जो से ही पॉट दिखाई देगा।
अलग
और इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको जो ड्राइंग आती है आप बना सकते हैं। मुझे तो बहुत ज़्यादा ड्राइंग नहीं आती है, मेरा ड्राइंग में हाथ तंग है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि मेरा गार्डन अलग से अच्छा दिख सके। तो उसके लिए मैंने ये छोटे छोटे से पॉट तैयार कर लिए हैं। इसमें आप फ्रेंड्स मैं बता दूँ कौन कौन से पौधे लगा सकते हैं। सबसे पहले तो इनका ड्रेनेज होल अच्छे से बना लीजिएगा, जैसे कि आप नर्सरी से पॉट लेकर आते हैं उस तरह से आपको ड्रेनेज होल बनाना है। ये देखिए मैंने कुछ प्लांट लगा भी दिए हैं, जैसा कि जेट प्लांट लगाया है, एलोवेरा लगाया है, पर्सलेन लगाया है। इसी तरह से आप बहुत सारे प्लांट लगा सकते हैं।
चलिए मैं
उनके नाम भी आपको बता दूं कि कौन कौन से प्लांट आप लगा सकते हैं। छोटे पॉट होते हैं उनमें आप जेट प्लांट लगा सकते हैं, एलोवेरा लगा सकते हैं, पर्सलेन लगा सकते हैं, पोर्टुलाका लगा सकते हैं, अडेनियम लगा सकते हैं, पर्पल हार्ट लगा सकते हैं, वंडरिंग ज्यू लगा सकते हैं, सिगोनियम लगा सकते हैं, विनका लगा सकते हैं और ग्रोमफेना लगा सकते हैं, मैक्सिकन मिंट लगा सकते हैं, स्नेक प्लांट लगा सकते हैं, कोचिया लगा सकते हैं। इनमें से जो भी प्लांट आपके पास हो वो सभी प्लांट आप इन छोटे छोटे पॉट में लगा सकते हैं। इसके अलावा विंटर सीज़न के बहुत सारे पौधे ऐसे होते हैं जिनमें जिन्हें आप इनमें लगा सकते हैं। अभी इनके सीड्स ग्रो करने होंगे, जब मानसून आ जाएगा तब आप उन्हें इसमें लगाइएगा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। इस तरह के आप बहुत सारे गमले तैयार करके रख लीजिए अभी से, तो जब मानसून आएगा तो इनके सीड्स लगाइए और उनमें प्लांट शिफ्ट करिए।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thank you.